चेंज कर लो स्लाइड आपको स्लाइड दिये ना यंज कर दमाट यंज दियू रान यंज क्रूंप यंज गी किश Iss कर दू़ यंज जрафी भाग पटा फट से चेंज कर लो स्लाइड दस दस सेकेंड के बाद बस पटाओंस्टन चेंज कर द से चेंज को से खाले प्राव ओर वो स्लाइड से खाले दुट – अ, यह सुझे कर दो तो दंस दो दोश्टान से जस से कि अज दो से लिए पकाका वान से तो लो सावने कि यह कर दो सुट के लिए आग्ना को सबस्टा है हाले, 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 हां जी, फुल फेस प्लेस प्लेस हलो गाइज, वेलकम इन आर अड़ी दिस्केशन, I am CA Kapil Goyal and this is the day number two of our CA Inter Audit Marathon, कैसे हो जी आप लोग? क्या बात है, बहुत बड़िया एनर्जी है, इतनी ही एनर्जी मेंटेन करके रखनी है, ठीके? तैयार हो, इस एतिहासिक CA Inter Audit Marathon के लिए, और मैं साथ ही साथ पूछना चाहूँगा, बहुत सारे स्टूडेन लाइव भी देख रहे हैं YouTube पर, आप भी बताइएगा बेटा कि आपका कैसा जोश है, क्या आप लोग तैयार हो आज, दुबारा से, कल जितनी ताकत के साथ, मेह पुद्दत के साथ, आज हमें दुबारा से क्या करना है, हमारा CA Inter Audit आगे पढ़ाई करनी है, ठीक है, आज मैं कुछ ऐसा स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसके लिए आप सभी लोग बड़े उत्सुक बोलते हैं, हाँ, बड़े ही excited होते हो, कि सर एक चेप्टर आप हमें जरू प्रेंस का, जिनोंने अपना पूरा दिन, कल का पूरा दिन, आज का पूरा दिन और आने वाला कल हमको देने वाले हैं, देखे, मैंने प्रोमिस किया था आप लोगों को, कि मैं आपको 100% स्लेवर्स करवाँगा, ठीक है, अब भाई कोई हल्वा तो है नहीं, हमने गैस पर क आपको करवाने में 140 घंटे लगाते हैं, उसको समराइजड और या कितना भी मैं फास्ट चल जाओ, 20 घंटे तो लगेंगे, कल का हमारा सेशन एफेक्टिवली 7 घंटे का था, आज भी अगर मैं 7 घंटे लगाता हूं, तो कल मेरे बैलेंस 4-5 घंटे तो चाहिए मुझे, क् है, येस सर, तो कैसे हो आप लोग, आज तो, हाँ, भाईया मेरा गला चला गया था, भगवान श्री कृष्ण जी आए, बोले तास तू, आज आज के लिए गला होड़ दो देते हैं तरको, रात को मैंने, ताज यार कल मेरी पार्टी खराब करवा दे तुम लोगों ने, च कितने बच्चे कुछ रिवाइस करकर आए हैं, आज मैं आपको एक बड़िया चीज से स्टार्ट करवाता हूँ, कुछ एनालेसिस दिखाता हूँ स्टार्टिंग में, देन विल स्टार्ट, हां जी, लाई वाले सभी स्टुडेंट भी कमेंट करकर बताएंगे क्या आप ल पर भी डालता हूँ, में टेलिग्राम पर लेकिन एक या दो दिन में कंटेंट रिमूव हो जाता है, हमेशा कहां रहेगा, CA Interaudit Notes वाले टेलिग्राम चैनल पर, एक बार एक एनालेसिस देख लो बस, छोटा सा, आप लोग चाहते हो ना, कि सर जब मैं में एक्जाम में जाता, और कोई ऐसा तरीका, सर, कि मैं सिर्फ और सिर्फ आदे घंटे में सारे पेपर कर लूँ, कितनी मिनट में, 30 मिनिट्स, and all the past year papers done, तो मैंने क्या किया है आप लोगों के लिए, to save your time, कैमरा का एंगल थोड़ा नीचे करो, हाँ, full screen, to save your time, मैंने आपके लिए एक समरी बनाई है, ठीक है, अच्छा, एक बर तालिया बजा के अपना स्वागत कर लो, आप सही बच्चे तालिया बजाएंगे, इन्होंने बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, ये हसते हुए चेहरे, बहुत ही उन्दा बेटा, I hope, आप enjoy करो आज के session को, और ये च चेहरे जो हस रहे हैं, जो हिल रहे हैं, ये इसी तरह से भगवान करें हमेशा, खुश रहें, हसते रहें, और जीवन में आगे बढ़ते रहें, ठीक है, लियाओ भया, लियाओ, वापस से लियाओ, हमारे पास, भया, फूल स्क्रीन डालेंगे एक बर, with face, with face, with face, with face, देख इस समरी में अगर आप देखेंगे, सबसे पहले क्या रहा है, बेटा, question number, अच्छा, ये सबसे पहले क्या रहा है, question number, आपके paper में, जो descriptive question आते हैं, आपके, एक second सुनेंगे, प्यारे बच्चे, question number 1 क्या होता है, correct, incorrect, 2 से हमारा descriptive part स्टार्ट होता है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर मैंने लिखा है question number 2, A, और उसी की तरह, फिर हमारा question number 6 तक होता है, एक paper में, ठीक है, हमने क्या किया है, सबसे पहले मैंने list बनाई, फिर इसको sort कर दिया, क्योंकि आपके लिए attempt wise important नहीं है, आपके लिए chapter wise और attempt wise, दोनों important है, क्योंकि हो सकता है, आज आप chapter 1 का revision कर रहे हैं, तो आपका मन करेगा, यार पिछले attempt के सारे chapter 1 के question बता दे कोई, तो मैंने क्या किया, इसी की side में column add किया attempt, कि किस paper में question आया था, और कौन सा chapter उसका नाम भी डाल दिया, क्योंकि हो सकता है, मेरी book के अंदर chapter number अलग हो, ICI में अलग हो, अब एक example दे रहा हूं स तो क्या मैं, पिछली बार के अगर मैं 6 attempt कर सकता हूं, तो आने वाले भी कर सकता हूं, एक positive-ness के लिए, तो आपने देखा भाई, question number 2A आया था, जो कि है ethical requirement, और paper में कब आया था ये, जैन 21 में, फिर उसके बाद question number 2C आया था, inherent limitation of audit का एक part होता है, other matters, वो कब आया था, July 21 म कब आया था, November 21 में, objective of audit रहा था, May 22 में, उसके बाद, client can request change in terms of audit engagement आपका आया था, November 22 में, 5 attempt और कितने question आये, 5, ये मैं बात कर रहा हूं, descriptive की, MCQ, correct, incorrect, are separate, इसी के साथ, आप देखेंगे, मैंने एक column add किया, number of questions, 5 attempt की मैंने working आपको दिये, कितने एक बार question आया, 5 बार, अगर आप देखेंगे, chapter number 3, audit documentation and audit evidence, कितनी बार question आया है, 14 question आपके paper में आया है, मतलब on an average, on an average अगर आप देखेंगे, 13 से 15%, descriptive part का, आपका कौन सा chapter कवर करता है, उसके अलावा, MCQ, correct, incorrect, अलग, मतलब मैं ये बोलना चाहरा हूँ बेटा, 3 से 4 question minimum आपके paper में आते हैं, कोई भी attempt उठा लेना, आप कहां से, chapter number 3 से, तो आपको chapter 3 का हर एक standard on tips होना चाहिए, 13 से 15 नमबर तो descriptive है भाई, 4 से 5 हो MCQ, correct, incorrect, और लेके जाएगा, तो मतलब 120 नमबर का paper है, 20 नमबर का paper कहां से है, chapter से, और मैं कोई ये, मैंने 2-4 वीडियो और देखी दी YouTube पे, नले लोग कुछ पता होता नहीं, कुछ भी बोल देते हैं, बैटा, ये chapter कर लो, ये chapter कर लो, 20 नमबर का काम आजाएगा, भाई, 50 के लिए भी कर सकते हो, 80 के लिए भी कर सकते हो, 100 के लिए भी कर सकते हो, दूसरी एक और चीज, आपको एक color highlighted दिख रहे है, ये वो question है, जो मेरी judgment में कुछ अच्छे question है, बाकी सब तो plain question है, बाकी सब क्या है, ये वो question मैंने आपके लिए highlight कर दिये, जो मेरे हिसाब से, according to तो माय प्रोफेशनल जजमेंट इस आर दी गुड कोश्चन जिनको आप एक बार रेफ़र कर सकते हो पूरा स्लेवर्श करने के बाद इवन चैप्टर वाइस भी जब आपने किये ना तो आप इन कोश्चन को अलग से कर सकते हो तकरीब आठ से दस कोशन है आउट ओफ हेंड चैप्टर नंबर थिरी से तो आपको एक चीज़ तो पता चल गई मैं कुछ भी छोड़ कर जाऊंगा चैप्टर थिरी का हर एक स्टेंडर उसमें से जो भी पॉसिबल कोश्चन है पूरा अच्छे से करकर जाऊंगा अब आगे आजाओ चैप्टर नंबर फोर वो तो बेस आपको पता ही है उसमें से 9 कोश्चन आए है बनाओन एन अभरेज दो कॉच्चन आपके हर पेपर में आते हैं लेकिन चैप्टर फोर नहीं आता अब बाकी प्र एटेंट नहीं कर पाऊगे आपके fraud में से 5 question 5 attempt मतलब 1 question के average आती है automated environment में 5 attempt कितने question एक से ज़्यादा question के average है mcq correct incorrect अलग है उसके बाद आपका sampling आता है sampling में से आपके 5 question है 1 question के average है analytical procedure 5 question 5 attempt 1 question के average है audit report इतना आसान chapter एसे 700 series cover होती है एक से ज़्यादा question की महां से आपकी coverage हो जाती है अब बात करते है company audit 5 attempt question कितने है 11 और इसमें मैं caro add नहीं कर रहा हूँ आप caro भी add करोगे तो इसको 15 कर लो आप तो इसका मतलब अगर मैं company audit और caro को भी बहुत अच्छे से करके जा रहा हूँ मेरे कितने descriptive question कवर हो जाएंगे 3 chapter 3 में ने अच्छे से कर लिया मेरे कितने question कवर हो जाएंगे minimum 3 से 4 ठीक है तो और एक और खास बात since company audit आपका low का subject है ना आप पिछले 10 attempt का paper उठा लो 10 attempt का inter audit के अंदर ICI ने कभी भी company audit में बच्चे को घुमाया नहीं है वो हर chapter में घुमायेगा हो सकता है वो आपको analytical procedure में case study बना के दे opening balance में case study बना के दे going concern में case study बना के दे company audit में वो बच्चे को lollipop question देता है अब सारे question देख लो सारे direct question है सारे में एक बार read कर रहा हूं आपके लिए removal of auditor का क्या concept है वो बता दो section 144 की कौन कौन से services होती है वो बता दो course record कौन से maintain होते है वो बता दो function of audit committee क्या होती है वो बता दो penalty in case of casual vacancy वो बता दीजिए section 143 में reporting के अंदर क्या क्या जाता है वो बता दीजिए reporting of fraud का concept punishment क्या है section 147 की right to lean of the books of account maximum number of audit engagement क्या है कोई भी case study है वो question लिखेगा आखरी में आपसे direct पूछेगा तो company audit के सारे question आपके कैसे आते हैं हमेशा plain vanilla question कोई घुमाएगा नहीं आगे आ जाओ फिर आप एक chapter करते हो जिसके आज मैं शुरुआत करवाने वाला हूं क्या ना में उस chapter का audit of कितने question है 16 question हर attempt में minimum 3 और 4 question आपके paper में आते हैं अभी मैं start करवाँगा तो इसमें थोड़ा ओर detail में बात करूँगा सर यह तो आप मजाक कर रहे हो इसका मतलब मेरे को 5 question में से 4 करने है चार में 4 चार मतलब 16 question attempt करने है 3 मैं कर दूँगा chapter 3 के 3 कर दूँगा company audit कारों के 3 से 4 कर दूँगा मैं item के बचे कितने 3-4 question आया ना yes or no तो वो तीन चर कहां से आएंगे chapter 5, 6, 7, 8 से फिर से मेरा different type of entity कहां जाएगा मन में आएगा सवल वो भी तो वो भी तो एक प्यारा सा chapter है बड़ा सा आजाओ उसकी भी बात करते हैं उसमें से कितने question है आपके 11 लेकिन यहां एक game है ग्यारा question मतलब पांच attempt दो question के average लेकिन यहां इसे एक game खेल जाता है यह दो है कभी कभी तीन होते हैं तीन है तो यह दो है दो है तो यह एक है कुछ समझाई मेरी बात नहीं समझाई लाइव वालो बताओ समझाई मेरी बात वीडियो लाgg करो में आके बात नहीं कररा, भईए लाईव वाले कैमरे ऊटा दो, में लाईव वालो से भी बात नहीं करा, 300 बच्चे लाईव देख रहे हैं, वो like 70, सीने में पत्थर लगता है भाई, सुनो, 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 तीन है तो दो है, दो है तो एक है, क्या मत केवरेंट टाइप ओफ कोशन दो करना तो एक ही है यह दोनों लिखोगे कोशन नंबर 6A आंसर मैं करके आउं चप्टर फिर और कोशन नंबर 6 का आंसर A पेपर में नंबर तो एक कहीं मिलेंगे तो इस चेप्टर में ICA क्या करता है, option में question रखता है, दूसरा game कैसे खेलेगा, question number 6 में 5 question आते हैं क्योंकि एक option उसमें भी होता है, out of 5 you have to attempt 4, इस छठे question में 3 question डाल दिये किसके, government audit के, तो दो मानलो दो मेरे को बाकी कोई अच्छे साथ है, मैं दो attempt करूँगा यह मानलो, कोई बच्चा कहता है, मैंने छठाई attempt नहीं करना तो उसके लिए chapter क्या हो गया खतम, फिर वो एक एक question कहा सा attempt करेगा, chapter 5, 6, 7, 8, या 1, या 2 कहीं से भी, हाई मेरी analysis समझ आई, आपको help करेगी एक्जाम में, अब आपन स्टार्ट करते हैं, audit of item of financial statement, लो जी, इसके notes आपको लेने है, टेलिग्राम चैनल से, notes मिलेंगा आपको इस चप्टर के, अच्छा, बच्चे कह रहे हैं सर, हमने like कर दी, आपने like पहले चला के छोड़ दिया होगा, शुरू में, तब like कम थे, अब आप open करो, ओहो, माफ करो बिटा, सही है, चलो जी, हम मैं कर देता हूँ, phone side, लो जी, आज का पहला chapter, अब कोई बच्चा है ना, जब time stamp डालेना, तो यह मच डालना की lecture start from this time, क्योंकि इससे पहले का discussion बहुत important था, आपको पता नहीं चलता, आप recording वाला का card देते हो, बहुत बढ़ा, वो क्या करते हैं, tile stamp लगाते नहीं, ताकि दूसरे बच्चे की help हो जाए, और वो discussion part card देते हैं, भाई, चेप्टर वन या से, बाई, त मैं strong करूंगा पहले, आपका भी को सकता है, going concern, आपको भाई, मैं strong करूंगा, क्योंकि तीन question आएंगे, मालो 560, 70, 80 से आगया, आप करके गए थे 230, 500, 500, 1505, लग गए भाई, हाया ना, लो जी, audit of item of financial statement, थोड़ा सा serious chapter है, I hope आप लोग भी mood में हो पढ़ने के, अरे बिना लिखे ही पढ़ाते हैं, आपको यार, ऐसे time बहुत लग जाएगा, सुनियेगा, audit of item of financial statement, financial statement के अंदर आती है, balance sheet, P&L, notes to accounts, ठीक है जी, balance sheet और P&L कोन बना रहा है, मैं तसल्ली से पढ़ाऊ ना यारो, आपको जल्दी है, मुझे भी नहीं है, balance sheet, financial statement कोन बनाएगा, management बनाएगा जी, financial statement बनाने की जिम्मेदारी management की, सही बनाने की या गलत बनाने की, सही बनाने की, तो management financial statement बनाती है, और वो financial statement बनाकर मुझे दे देती है, लो जी, अब ये financials हैं, जब वो financial statement मेरे पास आए, वो अभी audited नहीं है, क्या उस पर management board of director को approve करना पड़ता है, sign करना पड़ता है, हाँ, financials को approve करना पड़ता है, कि भाईया देखो हमने financial बना दिये sign ठपा, अब वो sign ठपा क्या बोलता है, कि वो सही का मतलब क्या है, कि अगर यहां पे fix assets 5000 करोड के आ रही है, तो इसका मतलब है, यह fix assets हमारी है, यह fix assets exist करती है, हाँ या ना, हाँ या ना, अगर उसमे cash balance आ रहा है, तो वो हमारा है, क्या आप बात है, कहां थे तुम, तो वो हमारा है, basically वो जितनी भी item उसने यहां पे डाली है, वो सबको assert करता है, सब पे एक assurity देता है, कि यह सब company से belong करता है, चाहे asset है या liabilities है, और उसने sign करके दे दिया, अब auditor के पास वो financial आ गए, auditor को इनको audit करना है, और उसे एक sign करके एक opinion देना है, कि यह financial statement आ गिविंग ए true and fair view, सर इस true and fair view का मतलब क्या है, इस true and fair view, अरे free from material statement ठीक है, बट इसका, एक अगर आपन बिल्कुल basic तरीके से पुछे, what is this true and fair view, यार true and fair view का मतलब यह है, कि जो figures यहां आ रही है, जो management बोल रही है, sign मतलब बोल रही है, वो सही बोल रही है, मतलब जो उसने assert किया है, वो सही है, उसने क्या क्या assert कि है, कि हमारे financial के अंदर जो भी आ रहे हैं, वो complete है, यहां पर जितनी भी assets आ रही हैं, वो सारी exist करती है, यह पूरे financial क्या है, accurate है, जितनी भी liabilities हैं, उन पर हमारा क्या है, obligation है, हमने जो भी financial बनाए हैं, उनका presentation F.S. पर F.R.F. है, इसी कोई तो मैं बोलता हूँ क्या, अजर्शन्स और सिवो, इसका मतलब एक auditor को कुछ नहीं चेक करना होता, जो management ने assert किया है, उन्हीं अजर्शन को क्या करना पड़ता है, verify करना पड़ता है, और once I will verify all the assertions, मैं बोलता हूँ मेरा area क्या हो गया है, complete हो गया, इसलिए अजर्शन को क्या बोला जाता है, अजर्शन्स और the representation made by the management, कि जो management representation क्या है, वो अजर्शन होती है, जिनको हम लोग क्या करते है, verify करते हैं, दो तिन तरह से अजर्शन हो सकती है, आपके financial में लिखा हुआ है cash in hand, 10,000 रुपीज, अब आपके दिमाग में क्या हैगा, 10,000, 20,000, 50,000 हो सकता है, आपके दिमाग में क्या आएगा, कि ये cash in hand company से belong करता है, company का इस पे right है, ये free है, ये valid currency के अंदर है, ये ही तो आप बोलोगे, हाँ या ना, आपकी books of account में आ रहा है, PPNE, 5000 करोड, depreciation till year, फिछले सालों तक का इतना, depreciation for current year इतना, और balance उसका WDV इतना, जो भी है, इस से हमें क्या पता चलता है, कि वही company के पास plant and machinery fixed assets 5000 करोड की है, उसका valuation जो किया है, वो सही तरीके से किया है, as per जो भी accounting standard at 10, उसके हिसाब से किया हुआ है, last year का depreciation इतना था, current year का depreciation का calculation इ इतना है, समझा रही है बाते, अगर company लिख देती है, borrowing 100 करोड, तो क्या समझा आता है, कि आपने को यह समझा आता है, कि sir, borrowing जो है, वो 100 करोड की है, कुछ और समझा रहा है, obligation होगी, sir, pay करने की, कुछ और, sir, अभी बाकी कुछ लिखा नहीं है वापे, तो अभी हाँ पे information missing है, किसरी borrowing किस से की गई है, किस rate of interest पे की गई है, वो भी तो लिखो financial में, हाँ या ना, तो मतलब जो financial में चीजें लिखी जाती है, मैं उनको read करता हूँ, पढ़ता हूँ, हमारे गुरू जी ने हमें बताया था, जो चीज मैं ऐसे बोलता हूँ, मतलब हमारे teacher ने हमें बताया था, जब मैं आपकी तरह पढ़ता था, आप भी शायद उनसे पढ़ रहे होंगे आ लेंग्वेज है, यह क्या है, यह मेरे words नहीं है, यह मेरे accounts के गुरू जी के words है, और मैं उस stage को आज बिल्कुल सही बोलता हूँ, वो सही बोलते थे, कहते हैं यहाँ पर आप कुछ भी लिख दो, general entry में, मैं उसे पढ़कर बतातूँगा, यह क्या है, हाया ना, और वो language को और नहीं पढ़ सकता, क्योंकि हम मुनी में हम ही पढ़ सकते हैं, ऐसा होता है क्या, अगर मैं लिखू purchase account debit to bank, हजार हजार तो अब बता दो कि इसका मतलब क्या है, क्या मतलब होता है, कि हमने समान खरीदा है, कितने का, क्या बात है यार, तो this is language, मतलब यह चीजों को असान बनाने का तरीका है, mindset, भाई आपको एक language सीखने है, वो language आगई है, आप account क्या, कुछ भी बनवाल हो आपसे, पढ़ते हुए जाना है आपने, समझा रही है बाते, तो management represent करती है, assert करती है, हम उन चीजों को verify करते है, मैंने तीन example आपको दिये, अजर्शन्स दो तरीके की हो सकती है, negative अजर्शन्स भी होती है, क्या, जैसे financial statement में आ रहा है, borrowing zero, इसका क्या मतलब है, हाँ, भाई आपके हमारे पास, हम बोल रहे हैं, हमारे पास borrowings नहीं है, अरे नहीं है, तो लिखते नहीं, मैं माल लेता कि तुम्हारे पास, लेकिन वो फिर भी लिख रहा है, तो इसका मतलब क्या है, यह negative expressed अजर्शन हो गई, मैं express करके बता रहा हूँ, नहीं लिखते तो implied था, हाँ या ना, समझाया, अजर्शन, अब financial statement के अंदर, तीन एरिया में अजर्शन डिवाइडिड है, एक आपकी income statement, दूसरा balance sheet, तीसरा presentation and disclosure, balance sheet के अजर्शन क्या क्या थी बताना ज़रा, CWOP, जो P की बात करता है, यह separately करता है, कहते हैं, जो presentation है, वह हम income statement और balance sheet दोनों का combine करके देखेंगे, ठीक है, C का मतलब क्या है जी, completeness, E का existence, A का accuracy, V का evaluation और O का right and obligation, P से presentation, यह balance sheet की अजर्शन है, आपको बस इतना ज्यान होना चाहिए, कि मुझे अगर इनको income में करना है, तो कौन सा नाम किसे change होगा, C मेरा C ही रहेगा, existence, occurrence, मुझे देखना है कि सारी transaction during the year अकड हुई है, यहा, ऐसा तो नहीं है, इस साल की transaction अगले साल चली गई हो, और अगले साल की transaction, इसके लिए हमें एक audit procedure करते थे, कौन सा, Cut off testing, यहाद है आप लोगों को, Cut off testing, उसके बाद accuracy, कि सारी transaction accurately गई है, और इसकी जगे हम measurement भी ले सकते है, accuracy और measurement आप दोनों डाल सकते हो, valuation, valuation ही रहेगा आपका, ठीक है, measurement यहाँ पर भी लिख सकते हो, आप, and right and obligation, आपका जो भी आपने समान खरीदा है, जो भी आपने revenue किया है, उस पे आपका right होना ही चाहिए, तो basically एक assertion हम बोलते हैं, बस आपने याद रखनी है अलग से, वो बताएगा कोई कोन सी है, यह interview का question भी होता है, बाकी सारी आप same common बोल सकते हो, एक assertion होते हैं, occurrence जो है, वो transactions के लिए है, और जो मेरा existence है, वो year end की चीज़ों के लिए है, यह चीज़ आप यहाँ रखना, क्योंकि paper interview में question पूछ सकते हैं, एक ऐसी assertion बताओ, जो balance sheet account पे आप लगाओगे, तो आपने क्या बोलना है, existence, एक ऐसी assertion बताओ, जो आप transactions पे लगाओगे, occurrence, इ अब इस chapter को, अब यह वही example है, जो मैंने आपके लिए लिए है, plant and machinery कितने की दिरखी है, दो लाख की depression डाल दिया, current year का depression डाल दिया, balance डाल दिया, तो इससे आपको क्या पता चलता है, आपने यह यहाँ पे नीचे लिख दिया, हमें इससे क्या-क्या read कर पा रहे हैं, दू यह करके जाना है, भाई, कुछ याद करने की ज़रुत नहीं है, अभी तक, यह सिर्फ आपको knowledge में होना चाहिए, आज से 4-5 अटमन पहले यह paper में question आया था, same यही, यह paper में question आया था, कि कौन-कौन से suggestion आपको इससे पता, तो आईसे कुछ भी draft करके दे आपको, आपने ब आपके audit of item of financial statement में 4 category के question है, एक question तो मैं ही बता दूँगा आपके paper में क्या आ रहा है, अभी बता देता हूं 2 minute में, आपके paper में मिलेगा वो, ठीक है, इसमें आपके 4 category के question है, वन, आपका low base question, जैसे कि मैंने इसकी पूरी category बना रखी, आप लिखना मत, सारे notes रेडी हैं, जैसे कि आपका share capital, security premium, discount, account, sweat, equity share, इस तरह से, इस सारे आपके concept कहां के हैं, low के, low में आप इनके provisions पढ़ते हो, sections पढ़ते हो, आपको audit में कुछ करना ही नहीं, paper में अगर आ जाए, security premium को कहां कहां utilize करते हो, auditor क्या देखेगा, भई auditor क्या देखेगा, जो provision की requirement है भई, तो आपने क्या लिखना है, provision जो आपका low का requirement है, भई, आपने अपने answer में लिख देना है, और आखरी line में आप पहले हर line के साल लिख देना, auditor को ये सारी चिज़े क्या करनी पड़ेंगी, verify, जो लोग की requirement हो पूरी हुई या नहीं हुई, तो इसमें मेरा audit का कोई भी घ्यान नहीं है, तूसरा, आपके accounts के question, कहां के question जी, account के question, example बोलना start करो, जैसे की depreciation क्या होता है, amortization क्या होता है, आपको इनके accordingly AS की knowledge होनी चाहिए, आपके auditor को AS का ही compliance चेक करना है, हाँ या ना, intangible assets क्या है, current assets क्या होती है, provision क्या होता है, reserve क्या होता है, और क्या concept याद है किसी को, हां, current liability क्या होती है, current assets क्या होती है, और बताना यार, नहीं, borrowing पे नहीं आता question, हां, contingent liability क्या होती है, मतलब यह specific, आपके accounts की definitions हैं, paper में पूछ सकता है, आपको लगता है, सर उसे पूछना चाहिए, यह है, there are very less chance कि वो आपसे पूछे भई, reserve बताओ क्या होता है, लेकिन फिर भी एक question इसमें से पूछ सकता है, वो आपसे आपके paper में आ सकता है, तीसरी category, audit, क्यूंकि आप लगाते हो लपे और उसमें नंबर मिलते नहीं है, audit के अंदर आप अपने सारे financial statement के caption पकड़ लो, इवन उसमें low के caption भी पकड़ लो, जैसे share capital, अगर low based question आगया तो आपने simple करना है कि जो low की requirement उसको verify करना है, काम खतम, account का कोई question आगया तो आपने बताना है, रिजर्व क्या होता है, प्रोविजन क्या होता है, वो explain करना है, और फिर आपने इनके अंदर specific points आएंगे audit के, अब audit के आते हैं, specific areas, specific questions, जैसे, एक example मैंने लिखे हैं ताकि मेरे को आपके लिए थोड़ा चीजे मैं easy कर सकूँ, मैं बता रहा हूँ, हाँ जी, जैसे यह रिख, आपके specific question आते हैं, जैसे cash को कैसे verify करोगे, ठीक है, cash in hand को और cash at bank को, inventory अगर third party के पास है, तो आप कैसे verify करोगे, अगर आपने consignment sale किया है, तो आप कैसे verify करोगे, अगर आपने goods on approval basis भेजा है, तो आप कैसे verify करने वाले हो, borrowings को कैसे देखोगे, loans को कैसे देखोगे, debtor को कैसे देखोगे, creditor को कैसे देखोगे, other income कैसे देखोगे, other expense कैसे देखोगे, यहाँ पर य करेंगे और एक लास्ट के अंदर आती है कौन सी कोई बताएगा डिस्क्लोजर रिक्वाइर्मेंट जो आपके लिए मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल होगी क्योंकि दुनिया भर की डिस्क्लोजर रिक्वाइर्मेंट याद कर सकते हैं क्या पॉसिबल नहीं है भाई कुछ भ करना है तो डिस्क्लोजर रिक्वाइर्म अब चार केटेग्री मैंने इस चेप्टर को क्या किया चार पार्ट में डिवाइड कर दिया इस चार पार्ट में मैं आपको इसके सम्मरी नोट्स देने वाला हूं जिसमें एक पार्ट में आपको क्या मिल जाएंगे सारे लो बेस question, second part में आपको क्या मिल जाएंगे, account based question मेरा audit का इसमें कोई लेना देना नहीं है, तीसरे में आपको क्या मिल जाएगा audit और fourth में क्या मिल जाएगा disclosure, अब सर्थ 3 से 4 question आते हैं, इसले attempt में भी 3 question थे, हमेशा 3 से 4 question आते ही है, क्या लगता है, सारे audit पुछेगा, एक बार तो 2 disclosure requirement पुछी थी, एक account पूछ लिया, एक audit, किसी attempt में एक low से पुछेगा, एक audit से एक disclosure, मतलब आप एक portion छोड़ के जाओगे, आप समझ लेना, आप एक question छोड़ कर जा रहे हो, मैं आज पढ़ाने से ज़्यादा मेरा focus कहां पे है, पढ़ाई कैसे करनी है, क्या cover करना है, कितना cover करना है, वो समझा रहा हूँ चैप्टर के आखरी में अगर किसी के पास book है तो, यह देखो आखरी में सारी disclosure requirement चल रही है, दिख रही है, तो बहुत सारी disclosure requirement थी, यह पूरी disclosure requirement मैंने देखी, और बच्चों को 5 important mark करवाई थी, जो मेरी वीडियो देखते हैं उनको पता होगा, एक CSR, एक बेनामी property, एक ratios, एक cryptocurrency, एक और थी बेटा, एक undisclosed income, पांच, इस बार मैंने दो तीन और identify किया है, लेकिन एक attempt में इन में से आ चुकी है आपकी CSR, और बेनामी, एक की attempt में दो आ गई, पिछले बार के paper में शायद आ गई थी आपकी, जो अभी paper हुआ था cryptocurrency, अब आपक payment में क्या हैगा, या तो पुछेगा कौन-कौन से ratios disclose करने है, लिख लो आ रहा है paper में, if or button है इसमें, मतला आप इतनी सारी disclosure requirement कर नहीं सकते हो, मैंने बता दी paper में क्या हैगी, या तो पुछेगा आपसे ratios, या वो पुछेगा आपसे, अगर आप undisclosed income को कर रहे हो, तो क्या disclosure जाने वाला है, वो बता दो, 99% तो इन दो में से एक आ जाएगी, हलाकि इस बार मैंने एक और निकाले, मैं practical life में देखता हूँ, real world में क्या चल रहा है, वही आपके paper में आता है, इस बार मैंने एक और निकाला है, मेरे हिसाब से आनी नहीं चाहिए, लेकिन आनी यहीं से चाहिए, लेकिन एक होता है, safer side भाई, बता दो, कोई मेरे जैसा teacher हुआ है, नहीं आ रही है, तो कोई भी judge कर लेगा, कहा है, किसी को PPN नहीं दिख रहे हैं, यह रहा, यह PPN निके नीचे table देख रहे हूँ आप, वह आप से पूछ सकता है, title of immobile property को कैसे show करते हैं, तो यह बड़ा easy है, आप gross value दिखाओगे, कमपनी के नाम पे है, क्या promoter के पास है, किस date से है, कमपनी के नाम पे क्यों नहीं है, यह मेरे हिसाब से बहुत important है, कारों में भी यह पॉइंट अगर आप देखोगे तो, इसलिए निकाला है मैंने यह पॉइंट, ठीक है, बसे किये और देख लेना, अगर देखना हो तो disclosure requirement और बाकी आप अपने account की knowledge के base वे, अगर वो पूझ ले cash की disclosure requirement बताओ, तो आपने अपने account में जो सीखा है, उसके हिसाब से लिख देना बाकी नहीं, अब हम इसका discussion करते हैं, सर आपके paper में question कैसे आएगा, मैं आपसे पूछना चा रहा हूँ, वो आपसे यह पूछेगा, intangible का audit कैसे करते हैं, या वो आपसे यह पूछेगा, कि intangible का valuation कैसे करते हैं, या वो आपसे पुछेगा PPNE का right and obligation कैसे देखते हैं या वो आपसे पुछेगा debtor का completeness कैसे देखते हैं आप क्या expect कर रहे हो कि सर वो हमसे किस तरह से question पुछेगा कि वो हमसे एक audit पूछ लेगा और मैं सारे audit procedure डाल दूगा या सर वो हमारे कपड़े उतारेगा वो मतलब मुझसे एक अजर्शन देगा और मुझसे audit procedure पुछेगा अजर्शन देगा और आपसे audit procedure पुछेगा पिछले attempt के कितने भी paper उठालो उसने हमेशा एक अजर्शन दिया है और बोला है कि बता हो इसको आप कैसे verify करोगे और आप लोगों को general answer याद होता है या आप रटके जाते हो आप वो लिखते हो आप दिमाग नहीं चलाओगे आप इस चप्टर में कभी भी number score मतलब आपको अजर्शन की knowledge होनी चाहिए number one दूसरा आपको हर अजर्शन की अगेंस्ट कौन कौन से audit procedure लगते हैं उसकी knowledge होनी चाहिए तीसरा आपको हर area से regarding specific हम किस तरह से testing करते हैं वो बता होना सर इतना सारा ग्यान कहां से लाओं जो हमारा module बनेना वो यही ग्यान देता है ठीक है जैसे अब मैं बात करता हूँ मैंने सारी अजर्शन लिखे हैं आपके लिए एक summary बनाई है हमने यह दिख रहा है अभी मैं बहुत डिटेल में दूँगा आपको जब यह टेलिग्राम पे आएगा सबसे पहले हमने generalized answer बताया एक होता है न जब कुछ नहीं आता तो लपे तो मारो कम से कम तो आपको पता है भीया जब भी हम किसी area का audit स्टार्ट करते हैं सबसे पहला step क्या होता है risk assessment, दूसरा control तीसरा substantive सबस्टेंटिव का मतलब होता है सर adjustments check करना पहली अजर्शन कोन सी होती है completeness, बेटा मैंने राम बान दे दिया है आपको इसको समझ लो ये क्या है एक जड़ी बूटी है कोई भी question आए कुछ नहीं समझा रहा बस ये देख लो किस पे आया है समझ आ रही है मेरी बात completeness ठीक है सर ये सारे point उठाए जो भी question आया है उसके साथ मिला है और answer sheet में डाल दिये number आ जाएंगे तो कि मैंने आपे maximum audit procedure आपको दे दिये completeness कैसे verify करोगे चाहे कोई भी area हो अपने discuss नहीं करना किसका audit area है सर completeness C सबसे पहले सर हम TOD करेंगे IP testing कर लेंगे TOD करेंगे sample निकले सारे documents को verify करेंगे जिसको हम two way match और three way match बोलते हैं तो सबसे पहले क्या है examination of record invoice अब मैंने याँ अलग अलगते रहेगे example के base पर लिख दी वह आप क्या क्या पेल सकते हो दो point आपने invoice पर बना दिए sale order पर बना दिए वह आपकी कला है अब यहाँ पर क्या depend करता है आपका mind आप कैसा लिख सकते हो examination of record record के अंदर क्या क्या आ सकता है invoice agreement purchase order sale order delivery note gate register loan document registry papers अब ऐसा मत करना paper में आए वह यह सारे documents अब पेपर में आ गया how you will verify borrowing वह कह रहा है examination of record invoice agreement purchase order तो आपकी लंका लग जाएगी यह point है आपको बताने के लिए इसमें से आपको relevant content निकालना है ठीक है उसके बाद कहता है वह एक हो गया completeness के लिए मैंने documents देख लिए दूसरा जो ledger है वो financial से match भी कर रहा है या financial ना figure आ रही है fixed assets की 5000 करोड मेरे को जो ledger मिला है 4000 करोड मैं उस पर audit कर रहा हूँ और एक गदे financial तो match ही नहीं हो रहा completeness तो insure कर लो सबसे पहले तो क्या बोलता है verification of schedule or ledger along with trial balance agreement तीसरा completeness occurrence पे भी लगता है यह cutoff procedure year end पे हम एक audit procedure लगाते है जिसका नाम क्या होता है cutoff procedure cutoff procedure में क्या करते हैं हम year end की कुछ transaction select करते हैं और अगले साल की कुछ transaction select करते हैं और उनको check करते हैं यह देखने के लिए कि transaction सही साल में record हुई या कितने बच्चों को cutoff procedure नहीं पता mostly सबको बता है तो basically इसके अंदर क्या होता है जैसे year end की कोई transaction है sale की transaction है sale की term है कि sale तब complete होगी जब customer उसे approve कर देगा आपने सुना होगा ना कि जब quality approve कर दोगे तब sale complete होगी अब कोई 27 March को sale की हमने आपने books में record कर दी sales customer ने approve किया 2 April को आपकी sale बेटा इस year में आने चाहिए अगले साल में जाने चाहिए तो risk कहना मतलब year end transaction पे हाँ या ना ऐसे ही term से मानलो कि हम आपकी sale बुक करेंगे जिस दिन हमने बेच दिया अप्रूब चाहिए कभी भी हुआ हो same example है sale होगी 28 March को customer ने अप्रूब किया 2 April को इस बार 2 April को बुक कर दिया होना कब चाहिए था 28 March को तो इसका मतलब year end transaction में हमेशा ज़्यादा risk होता है इसलिए हम देखते हैं occurrence के लिए और completeness के लिए एक audit procedure subsequent testing सुना था ये audit procedure याद है subsequent testing के अंदर क्या करते हैं बताओ जब हमारा 31 March को साल खतम हो जाता है audit तो कहीं न कहीं हम April या में में कर रहे होता है अब मैं audit कर रहा हूँ एक future period में past का present में past का past में एक debtor आ रहा है 31 March को 500 करोड रुपेगा आपको high risk लग रहा है ठीक है तो आप ये देखोगे क्या इस debtor से मैं अपरिल में हो ना पैसे आ चुके क्या अगर पैसे आ चुके हैं तो क्या मेरे को comfort मिल गया मिल गया ना दूसरा हमने 31 March का audit कर लिया I still want to ensure completeness कि मैंने जो चेक किया है वो सही है या नहीं हम client को बोलते हैं मानलो मेरे को दो महीने हो गया audit करते हुए April चला गया और माई चला गया मैं client को बोलता हूँ भाई साब आप अपनी bank statement मुझे दे दो क्या दे दो उस bank statement को Excel में convert कर लेते हैं हम लोग और उस पे जो भी higher number में sample select कर लेता हूँ on the basis of my materiality और professional judgment उसमें कुछ payment bank statement में क्या आती है payments और receipts उसमें कुछ payments उठा लेता हूँ और कुछ receipts उठा लेता हूँ अब अगर मानो आप बच्चों ने अपना दिमाग apply करना है अगर मानो आप कोई receipts आई हुई है तो वो receipts किस से related होगी या तो current year से related होगी अप्रेल और माई से या वह पिछले साल से related होगी तो मैं client को बोलता हूँ भया यह कुछ मैंने sample निकाले जरा इनके क्या देदो documents देदो client कहें गया यार तुम पिछले साल का audit कर रहे हो इस साल का मेरे मुझसे गाली वाली निकल जाए तो माफ कर दे न भाई ठीक है क्लाइंट वगिरा के साथ इसी तरह से discussion होता है हम कहेंगे भी या में subsequent भी देखना है आप दो client आपको documents देगा वो माद लो इस साल के sales का है आपने verify क्या आपने side documentation करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा सबसेक्वेंट का भी करना पड़ेगा जी करना पड़ेगा यह कोड़िट प्रोसीजर है आपको कोई ऐसा invoice मिला या कोई ऐसी payment मिली जो पिछली साल की pending थी हो सकती है क्या हो सकती है यह हो सकती है यह अगर मैंने जो पैसा किसी को pay किया है क्या वो मेरे work paper में पिछली बार आना चाहिए मैं cross verify करूँगा क्या यह जो payment हुई है यह मेरे पिछले बार के creditors में आ रही है या अगर आ रही है तो इसका मतलब मेरा creditors क्या है complete है ऐसे अगर कोई पैसा receive हुआ है तो मेरे debtor में आना चाहिए तो complete ने समने दुनिया भर के तरीकों से verify की है लेकिन यह भी क्या है एक तरी procedure भी लगा सकते हो अपने area को अलग-अलग area से compare कर कर GST से revenue निकाल सकते हो debtor से sale निकाल सकते हो हा या ना तो इससे भी हमें क्या पता चल रहे है analytical procedure से valuation existence पता चलेगा तो इससे भी क्या पता चल रहे है नहीं पता चलेगा क्या पता चल रहे है आपकी bank तो bank का completeness verify करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ता है reconciliation करनी पड़ती है कि checks credit के लिए pending है तो क्यों pending है अगर किसी को payment कर दी fraud करने का सबसे अच्छा तरीगा है यह रेंड बे चेक काट दो बाद मैं उसे reverse करवालो सामने वाले से तु लगाईयो मत बैंक में तो आपने देखना है कि वो reconciliation सही है या नहीं है completeness verify करने के लिए analytical procedure मैंने दुबारा से भी डाल दिया इसके अलावा भी मैं बहुत सारे बता सकता हम आपको जेई टेस्टिंग जेई टेस्टिंग अपने आप में बहुत बड़ा concept है तो आप लोग जब पेपर में जाओना है और तो आपको यह पता होना चाहिए कि completeness पे अगर question आया तो मैं क्या-क्या options लिखने वाला हूं अगर आपको यह अजर्शन के अगेंस्ट ओडिट प्रोसेजर नहीं पता इसका मतलब अभी आपके दिमाग में concept नहीं है आपका बेस सही नहीं है मैं खुलके बोल रहा हूंग यह बात आगे चलो जी उसके बाद आता है एक्जिस्टेंस और अक्रंस एक्जिस्टेंस किस-किस का देख सकते हैं मैं बहुत सारी अरियास का ओडिट एक साथ करवाँगा आप लोगों को भाई मेरे को 16 से 18 घंटे लगते हैं इस चेफ्टर को करवाने में regular class में 6 लेक्चर ओफ 2 घंटे 12 घंटे यहाँ पर और फिर question bank अगेरा लग अब क्या क्या देखते हो एक्जिस्टेंस किस-किस का देखते हो सबका existence देखते हो न, paper में आ गया how you will verify existence of bank, how you will verify existence of cash, how you will verify existence of PPNE, how you will verify existence of inventory, कोई भी आ जाए, audit procedure सेम रहेंगे, बस आमने नाम बदलने है, judgment apply करनी है, ऐसे 501 का reference ले सकते हो, 501 specific बात करता है inventory के existence पे, लेकिन क्या मेरे rule बदल जाएंगे, कि आगर मैं PPNE का existence देखूंगा तो, this is our judgment, this is our knowledge, what we gained in our module number 1, specially in chapter 3, अगर मैं बात करूं तो, ऐसे 505, 501, specially बात करता है existence की, confirmation कौन से जर्शन के लिए होती है, confirmation कौन से जर्शन के लिए होती है, existence, तो बात करते हैं existence की, अगर आप से पुछा कि existence कैसे verify करोगे, अगर existence ऐसी चीज़ का है, जो हमारे पास नहीं है, किसी दूसरे के पास है, तो आप क्या करोगे, external confirmation, पूरा answer आपको essay 505 में दिया है, आपको ये देखना पड़ेगा कि किन-किन को आपको, balance को confirm, 100% तो नहीं कर सकते, किन-किन से confirm करोगे, क्या risk, material, उसका रोमम कितना है, materiality कितना है, high balances को लेने वाले हो, positive confirmation लोगे, negative confirmation लोगे design कैसे करने वाले हो, 7 से 8-10 point आप लोग करते हो, essay 505 में सब उठा के आप यहाँ पे डाल देना, लेकिन अगर कोई ऐसी confirmation है, ऐसा existence है, जो exist करता है, जैसे inventory, cash, आपका PPNE, तो कौन सा essay लग जाएगा, 501, वो क्या बोलता है, कि आपको management के साथ, inventory के, PPNE के, physical verification में participate करना है, management की क्या policies है, क्या controls है, उनको समझना है, आपको observe करना है process को, खुद से भी कुछ manual test count करना है, कुछ discrepancies है, उनकी reason को identify करना है, हाँ या ना, आखरी में एक report बनानी है, अगर difference ज़्यादा है, management के साथ discuss करना है, यह पढ़े हैं आपने 501 के अंदर, तो अब देखो chapter 3 के importance, chapter 3 का importance अब दुबारा बता रहा हूँ, chapter 3 से 3 से 4 question तो specific अपने अलगा जाते हैं, और audit of item of financial statement के 10 caption, किस पर depend करता है, 500 एक और, मैं कह रहा हूँ, 500, 505 के अंदर तो कोई content ही नहीं है, जो हम class में भर-भर के जो discussion करते हैं ना, वो उस पर depend करता है, समझ आ यह बात, तो existence को ensure कर दो हो गया, या तो physical verification होगा, या क्या होगा, अब paper में question आ गया, आपने बताना है, paper में question आ गया, कि आप inventory third party के पास रखी हुए, मैंने पतंजली का example दिया था class में याद हो तो, inventory third party के पास रखी हुई है, और आपका PPN नी third party के पास लगा हुआ है, पतंजली example है, class का याद हो आप लोगों को, बताओ कैसे verify करोगे, चार point लिखने हैं अब तो, paper में आएगा तो तीन से चार number में आएगा, hand raise करके आपने बताने और live वाले student भी मुझे answer करेंगे, हाँ जी बेटा, बिल्कुल सही का, number one कि हम हमारे बिहाफ पे किसी third party को बेज सकते हैं, वो verify कर सकते है, number one point, ठीक है जी, दूसरा point, last हैं जी, यह आपने audit procedure सही बोला है, लेकिन इसको बोलते है, alternate audit procedure, देखो, एक होता है, मैं चलो इस पर थोड़ी बात कर लेता हूँ, एक होता है main audit procedure, अगर आपका main audit procedure fail हो जाए, then you will apply other audit procedure, अगर other भी ना लग पाए, तो हम अपना opinion देखते हैं, आप जो बात करें, वो other audit procedure की बात करें, पहले main बताओ, main यह सही था कि third party को भीज तो, दूसरा, confirmation लेंगे, यह भी तीसरे number पे आएगा, ठीक है, लेकिन confirmation का point, खुद से चले जाएंगे, सर अम ही चले जाएंगे न, एक बड़ा number है सर, बहुत material है, 50 location पे, 10 location में खुद जा बोल रहे थे, service auditor report, और अब आपका point ठीक है, कि अगर इनसे भी ना किसी से बात बने, then material dispatch देख लेंगे, PP&E का dispatch देख लेंगे, उसकी receiving देख लेंगे, यह सारे point, क्या पढ़ा हूँ मैं आपको, बताओ, और एक question पकड़ लेते हैं, अब मैं लगाँगा, right and obligation में confirmation, right and obligation के confirmation कैसे काम करेगी, देखो, आपके paper में question आ गया, कि how you will verify the right of obligation of land and building, भाई, आप अगर यह expect कर रहे हो, कि सर किताम में जो question है न, paper में बस वो ही आ जाए, तो आपकी गलत सोच है, इस chapter में तो खास कर, आपकी तो सोच ही होनी चाहिए, कि साला जो भी आए, मैं लिख दूगा, मेरे concept है, मेरे को पता है, अजर्शन्स क्या होती है, और अजर्शन्स क्या अगेंस्ट, relevant audit procedure क्या होते है, और वो सारे audit procedure हम module 1 के अंदर पढ़के आते हैं, और मेरे इतने सारे जो practical examples में देता हूँ, आपको वो याद आएंगे paper में, हाँ, low में और accounts में मत डालना कुछ भी, क्योंकि वो तो भईया specific हो, उसमें judgment काम, depreciation तो जो है वो ही है, भईया, ये stand जो बोलेगा, security premium को कहा ही उस कर सकते हो, वह ही होगी जाह हो सकती है, उसके अलागा judgment या मेरा ग्यान काम नहीं करेगा वाँपे, हाँ जी, बताओ, मैंने question पुछा है, land and building के right and obligation को कैसे verify करोगे, एसे नहीं भाई, hand raise करके आप बताओ बेटा, आपने सबसे पहले का sir, we'll look at the title deed of the property, पहला point, absolutely right, और बताओ, ना एक ही point, हाँ, sir, land को मैंने, अब मैं पिटू, पिटू, तुमका पिटू गा, बेटी हमारी, कैसे पिटेंगे यार, बेटा गलत, इधर आओ, इधर आओ, ल, lie wallet तुम भी बोलो, आपने का, क्या करेंगे, physical verification, physical verification से कौन से जर्शन मिलती है, मैं कौन से पूछ रहा हूँ, पैठो बेटा, पेपर में आएगा अंडा, गोल, गोल, बाबाजी का, समझ आया, ये गलती करते हो, आप जो इनोंने की, इनको लगता है, आईसे ने नमबर नहीं दिये, बुक से मैच हो रहा है, मेरा answer, समझ आया, आपने बिल्कुल सही बोला, title deed, ये दिल मांगे, और बताओ, ना, हाँ, राइट में, ओनर्शिप में, title deed आ गया, ओनर्शिप कैसे देखेंगे, ये ही कोशन है, है, एग्रिमेंट किसका, तो ये बोलो ना, एग्रिमेंट फोर सेल, फ्रम दी रजिस्ट्राइट, बिल्कुल एपसलूटली सही पोइंट है, एग्रिमेंट फोर सेल भी देख सकते हैं, आगे बताओ, stamp duty पेड़ है या नहीं है, बहुत अच्छा पोइंट है, बिल्कुल सही है, हाँ, टेक्स भी देख सकते हो, हमने पेख या है, तो हमारे चार पोइंट क्या बात है, और बताओ, एक ही बात है, अब वो टेक्स बोल रहा है, मुनिस्पल कोर्पोरेशन बोल दो, एक ही बात है, हाँ, हाँ, येस, ये चाहिए मेरे को, भाई जरूई थोड़ी नहीं, सारी मेरी लैंड एंड बिल्डिंग के टाइटल डीड मेरे पास हो, वो किसी बाहर के पास भी तो हो सकते हैं ना, किसी बैंक के पास, मैंने उसको गिर्वी रख रखा हो, तो उसके लिए क्या लेंगे, यहाँ पे कनफर, यहाँ पे कनफरमेशन आपको उसका राइट अन उबलिगेशन भी इंशोर कर रही है, कि वो आपकी है, आप भाया उसका एक्जिस्टेंस का कमफर्ट लेलो, यहाँ पे एक्जिस्टेंस प्लस राइट, दो नो वेरिफाई हो रहा है, तो आपने चार से दन्रा लेकर पीछे पड़े तो हुए है, कि पकड़ लिया तो तुमारी लंकल लगा दूँगा, अब यहीं माक करवाया है, सबसे पहले डिस्क्लोजर रिक्वाइर्मेंट में आपने शैद्मिस कर दिया, कारो 2020 की रिपोर्टिंग भी है, बिनामी प्रोपर्टी के अंदर इनहरेंट लिमिटेशन ज़्यादा है, कोई मिल गई तो डिस्क्लोज करेंगे, नहीं तो जैशिर राम ठीक है, समझ आया, अब ओर उठाते है, बोरोविंग और लोन्स एन एडवांस, दोनों एक साथ खत्म कर रहा हैं, पहले cash देख लेता है, अबने existence में बात कर रहें है अभी आपको फिजिकल एसेट्स की पता चल गई कैसे फिजिकल वेरिफिकेशन करेंगे 501 में थोड़ा डिटिल अब बात करते हैं बोरोविंग सोरी कैश का एक्जिस्टेंस क्यूंकि इसमें पॉइंट यूनीक है पर रखा हुआ है कैसे वेरिफाय करोगे बताओ एक्जिस् अब आपको फिजिस्टेंटेशन इस अप्रोप्रेट ओडिटेंस इस नेवर एस अफिशिट अप आखरी पॉइंट में प्रियंता में तुम्हें गलत नहीं बोल रहा बेटा वेटा में भी और एप्सलूटली राइट क्योंकि आपने वोपर टाइटल डिट भी लिख रि एक ऐविडेंस दो कि आपने सारी भी ब्रोपर्टे कोि डिस्क्लोज किया हुआ है सब आपने पिरिहा और हरे को कैसे ब्लकुल और उसे पॉइन जी ब्लकुल साहीं सभी की पड़ कैसे सर्प्राइज दपा वो कहा हुआ विट चल कैसज दिखा ऐसे होता है रियल लाइफ में बताओ ऐसे होता है बता भाई ऐसे ओता होगा नहीं होता होगा एसे कैसे जागे किसी पर भीछड जाओ गया नहीं होता होगा कि इसको लगता है ऐसे नहीं होता होगा इसे ही होता है ऐसे ही कटता है उस अकाउंटेंट का हम क्या करते हैं देखो यह एंड पर तो वह भी बड़ा सचेत रहता है क्योंकि उसको पता है 31 मार्च को एक आएगा बेताल और ले जाएगा वो इसे सब कुछ बराबर रखता है 31 म 30 मार्च के अलावा भी कभी मैं कंपनी के आगे से गुजर रहा हूं आपका लंच करने का मनने आपने गाड़ी लगाई पार्किंग में आपने क्या करना है कुछ नहीं करना है आपने जामें कैशियर पे बेटा चलोट कौन ओडिटर साहब हां जी क्या करना है तीजरी खॉ आपने कैश को काउंट करना है देखना है वैलिड करन सी नोट सहया नहीं है क्योंकि डिमोनिटाइजेशन के बाद एक नया पॉइंट आ गया है आपके डिस्क्लोजर रिक्वाइर्मेंट में भी है अब देखो कितना बड़ा पॉइंट आई सी आए ने है अब आपके पास एक अलग से नया पॉइंट आया है ना डालो तो आपने क्या करना है फिजिकल वेरिफिकेशन करना है सर्प्राइज विजिट्स करनी है वैलिड नोट देखने है फोरन करन सी के अंदर कुछ पैसे हैं तो उनका कनवर्जन देखना है कटेप गुराने फ कैश उनको रिमूव करवाना है रीजन पूछना है कि आपने ऐसा क्यों क्या हुआ है तो इस तरह के कैश पर कुछ क्या आ जाएंगे जनरल वाइंट्स आ जाएंगे हाँ और कैश काउंट हो जाए तो एक सर्टिफिकेट बना देना जिस पर आपका साइन और सामने वाले का साइन हो जाएगा ठीक है जी डन फिजिकल वेरिफिकेशन और सर्प्राइज चे कर लग है सर्प्राइज फिजिकल वेरिफिकेशन वह एक फिजिकल वेरिफिकेशन होता है जो उनको पता है वह आएंगे और फिजिकल करेंगे 31 मार्च को इन्वेंटरी का पीपेनी का करना पड़ता है एक होता है surprisingly हम चले गए और हमने जाके physical verification किया इस प्रियंक नोट प्रियंक का ओके प्रियंक वह कहरा है सर में को देखो यार तु अब तुने एक ए हटा दिया अब उसमें हमारा क्या दोश है spelling error भी दो सकते थी बहुत बढ़ी आप लो जी लो अब आगे बात हां बेटा नहीं नहीं स्टैट ओडिटर का काम वेटा इंटर्नल का क्यों है इंटर्नल भी कर सकता है उसके ही मज़े हैं क्यों स्टैट भी जाता है सर्प्राइज विजिट करने यह रेंट पर जाता है लेकिन भीच में भी जा सकते हो वो डिपेंड करता है कि इतना कैश ही पांच जा रुपे में क्यों जाओंगा मैं एक क्लाइन करना था जी एस पील करोड़ों में कैश होता है वहां पर अंगुल के अंदर मज़ा आता है किस दिन भरके ले आओ तो वहां आप जाओगे दो बार क्योंकि कैश इतना है एक मैट्रियल एरिया हो गया पिर उसे बहुत सारी चीज़े देखना पड़ती है इंशेरेंस देखना पड़ता है कैश मुवमेंट देखना पड़ता है kैस आपने क्यों रख ский एन पड़ता है रीसंटा मातलğin रियल लाइफ के तो बहुत सारे पोंइंट है अब वो हो सबसे पहले दोनों ही एरिया में इंटर्नल कंट्रोल आपको देखना पड़ेगा मज़े की बात बताऊं इन दोनों ही कंसेप्ट का आंस्वर निकाल सकते हो किसी दूसरे चेप्टर से बताऊ कहां और यहां से बहतरीन आंस्वर निकल के आएगा विद रेलेवेंट कहां से नहीं कारों से भी एक पॉइंट आप लेके आ सकते हो बैंक ओडिट यार क्योंकि बैंक ओडिट में तो बात वी तो एरिया पे की गई है बोरोविंग और एडवांस वास धोगे अगर आब बोरोविंग करोगे तो भी इंटर्नल कंट्रोल देखोगे एडवांस दोगे तो भी इंटर्नल कंट्रोल देखोगे प्रोपर अति मैंड यह ना हीस इडीरेंच Л dependence अब उताओ और बॉइन होगा इसी वो कि अब कम्प्लीटिनस के, आपने दुनिया भर के पॉइंट दे दिया पिल्द होगे सारे, अब एक एक एरिया पे मुझे दो दो पॉइंट बताओ, कम्प्लीटिनस लोंस अन एडवांस की कैसे वेरिफाइ करोगे एग्रीमेंट देखेंगे सर, एग्रीमेंट देखो, हाँ, बोरो भी गम किस्से करते हैं, जनररली बैंक से लेते हैं, तो एक्जिस्टेंस में कनफर्मेशन आ जाएगा, ठीक है, रिकंसिलेशन आ जाएगा, बोर्ड के रिजॉलिशन भी देख सकते हैं, आपको पता है, आप इनकी लिमिट्स भी है, आप मैक्सिमम कितना लोन वगेरा दे सकते हैं, तो वो लिमिट्स के अंदर भी आना चाहिए, कंपनी एक्ट के सेक्शन को कॉंपलाय करना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं, आपने रिलेडिट पार्टे को लोन दे दिया, हाँ या ना, तो आपने क्या करना है, एक एक अजर्शन को लिखना है, उसके अपने ओडिट प्रोसिजर को ड्राफ्ट करना है, ठीक है जी, वैल्यूवेशन भी एक बहुत ही बढ़िया एरिया आता है, कौन सा, वैल्यूवेशन, अब वैल्यूवेशन जनरली वो आपसे पूछेगा, जैसे के डबल्यू आईपी का, आपने वैल्यूवेशन अप एस टूपड कर आयो, ठीक है जी, रोमेट्रियल कैसे वैल्यू करते हो, एक सेक्न, अराम से, रोमेट्रियल कैसे वेरिफाई करते हो, कोस्ट वसीज एन आरवी, विचैवर इस, खतम, ऐसे खतम नहीं होता, कोस्ट वस किसकी कोस्ट क्लोजिंग इन्वेंटरी की इसका मतलब वैल्यूवेशन से पहले मुझे एक अजर्शन पर कमफोर्ट लेना चाहिए वह अजर्शन कौन सी है अजर्शन करते हैं पहले कमफोर्ट आ गया अब वाग्पेपर निखांगा अधर्वाइस हम वाग्पेपर के साथ डिसकस करते हैं इस कंसेप्ट को हमने क्वांटिटी पॉपूलेट कर ली सारी वही क्लोजिंग क्वांटिटी फिजिकली वेरिफाइड है तो क्वांटिटी पर कमफोर्ट आ गया अब क्वांटिटी रो मेटिरियल किया इसका मतलब यह तो मैंने बाहर से खरीदी है तो मेरे पास ना डेट ऑफ परचेस भी शेकष़ विली और बात बताओ जो कंपनी कंपनी होती है जिसका डेली माल आ रहाए डेली जा रहा है उस कंपनी में एंणर वी कम होगी जधा होगी जाद है होगी सर, नुकसान के लिए थोड़ी ना बेटें, फायदे के लिए बेटें, तो जनरल हम देख लेते हैं, आज के दिन वो चीज मार्केट में कितने की मिल रही है, मैंने दो महीने पहले लिया था 10 रुपए का, आज के दिन साड़े दस हो गया, तो मैं मल्टिप्ला है, मुझे मैं स्कैन करता हूँ, फटा-फट से अपने वक पेपर में लगाता हूँ, उसे प्राइज आ रहा है, सीधा प्राइज डाला और, नर्वी निकाल दी, नर्वी कम मिलेगी, ज्यादा मिलेगी, तो अब वालिविशन किस पर हो जाएगा, सोटिड, तो आपने, करो, एक कॉंपोनेंट आ रहा है, परचेस प्राइज का कोस्ट, उसको इनवोईस से वेरिफाय करो, एक आ रहा है, एन रवी, उसको रिसेंट परचेस इनवोईस से वेरिफाय करो, फिक है, अब बात आती है, फिनिस गोड्स, ये भी इजी है, वेरिफाय करना, फिनिस उस cost sheet में पूरा आता है कि एक unit को बनाने के लिए इतना material लगेगा, इतनी labor लगेगी और इतने overhead लगेगे आपके पास जो total finished goods बना हुआ रखा है, cost sheet आपने verify कर लिए, वहाँ से आपके material का quantum आ गया, labor और material आ गया आपने बस उसको multiply कर देना है, जो भी cost उन्होंने निकाल के दिए हुई है, उसके इसाप से आपकी cost आ जाएगी, और भी कितने का मैं recent में बेच रहा हूँ, आप value कर दोगे, existence हमने physical verification लगा के करी रखा है, challenge आता है किसमें, WIP में, WIP में challenge इसलिए आता है कि हो सकता है raw material पूर knowledge भी जाती है, तो यहाँ पर auditor का एक काम भढ़ जाता है, भाई मैं किस company का audit कर रहा हूँ, हो सकता है वहाँ का area ऐसा है कि मैं identify कर पाऊं कि कितने percent complete हुआ है, तो उतने percent ही मैं costing ले लूँगा, एक ऐसा भी company हो सकता है, जहाँ पर मैं यह ना judge कर पाऊं कि कितने percent complete हुआ है, तो ऐसे case में आप किस की help लिना पसंद कर होगे, expert, opinion नहीं, expert, expert की help लिना चाहोगे, उससे काम करवाओगे, तो आपने एक point extra डालना है किसका, expert का, एक point extra डालना है आपने engineers, आपने costing में पढ़ा होगा, engineers अप्रूव करते हैं company के, department अप्रूव करता है कि हमारा कितना काम complete उनका report, course sheet को verify करना है, allocation of expenses किस base पे हुई है, वो सब verify करना है, फिर NRV test से करना है, तो मतलब सारे point common रहेंगे, 4 point additional आपके आजाएंगे, समझाया, अब हम discuss करते हैं, next, presentation and disclosure बड़ा ही simple है, आपको FRF financials देखने हैं, ऐस पर FRF recorded है या नहीं, write an obligation के अंदर देखो, यहां लिख हुआ है, क्या-क्या देख सकते हैं, check completeness before testing, write an obligation, जो मैंने अभी बताया था आपको जैसे, valuation से पहले भी आप दो चीज़े देख लेना, completeness और existence, क्योंकि वो एक component है, balance sheet rate पे सारी deeds देख सकते हो, अगर किसी bank वगेरा में गया हुआ है, papers वगेरा तो उसका confirmation ले सकते हो, charge मैं ये जरूर बोलना चाहूँगा कि इसके अलावा आपका दिमाख काम करना चाहिए, अब मैं कुछ छोटे-छोटे area उठा रहा हूँ, rent expense, electricity expense, या other income की बात कर लें, FD की income, dividend की income, इन सबको कैसे verify करोगे, सर, analytical procedure लगा कि इन सबको मैं verify कर सकता हूँ, एक एक point पर आपन डिसकस करेंगे, सर, मेरा concept बिल्कुल ढीला है, मैं क्या करूँ, paper में question आ गया, how you will verify other expenses, बिटा, आपने कुछ नहीं दिमाख लगाना, कुछ नहीं आता, एक चीस तो आती होगी मेरी class में आयो, तो क्या, adjustments, आना, आपने कुछ नहीं गरना, paper के उपर लिख देना है, auditor will verify following assertion in the other expenses, और balance sheet के assertion को होती है, सिवोप, तो सिवोप मत लिख देना, पहले मन में सोचना, या account कौन से, head का है, balance sheet का है, वो सारी assertion आपने लिख देनी है, अब भगवान श्री किर्षन को याद करना, और ये excel sheet को मन में लेकर आना, और सोचना, कि other expense का completeness कैसे देखूंगा, other expense कुछ भी हो सकता है, तो आप दो-चार example उठा लेना, कि other expenses, expenses can be covered like, rent, or repair and maintenance, staff welfare expense, health care, अलग-अलग, तो या आपने एक example की line डाल दी, उसके बाद आप बोलो भया, सबसे फेलोडर क्या करेगा, sampling करेगा, completeness के लिए, voucher निकल गए, तो documents को verify करेगा, documents के example डाल देना, invoices और यह सब अलाने दिमगाने, एक point होगी आपका तयार, दूसरी एजर्शन कौन सी आई, occurrence, occurrence, auditor को चेक करना है कि सारे खर्चे जिस साल के हैं, उसी साल में बुक हुए है, कोई भी दूसरे साल में नहीं गया है, अगली एजर्शन कौन सी है, accuracy, उसके लिए आप analytical procedure पेल देना है आप एक example, अगली एजर्शन कौन सी है, obligation, यहाँ, पे करने खर्चे, तो सारे खर्चे पेड़े में ने कहां से verify कर लिया, bank statements है, फिर अगली कौन सी आ जाएगे आपकी, measurement, सारे खर्चे का, taxes वगेरा की सारी वर्किंग ठीक है और FRF के साब से आपके presented है, यह तो होगे बहुत ही देसी तरीका, कुछ भी नहीं आता, यह लिख दो, चार में से ढही नंबर मिल जाएगे, 4 out of 4, specific point लिखने पड़ेंगे, paper में आया dividend कैसे verify करोगे, कैसे verify करते हो dividend, हाँ, investment क्या है, right to receive dividend कितना था, वो आ पर में आगे, rent expenses कैसे verify करोगे, अब अजर्शन वाई specific लिखोगे, general answer होगे, specific, rent expenses कैसे verify करेंगे, sir, sir, हम client से सारे agreements लेंगे, agreements को read करेंगे, escalation clause देखेंगे, और फिर उसके इसाप से हम number of properties पे जो भी है, वो rent को multiply कर देंगे, total rent आ जाएगा, और उसको books के rent से verify कर लेंगे, analytical procedure, payroll कैसे verify करोगे, payroll पर भी आपके मां बहुत सारे audit procedure है, payroll के अंदर 4-5 चीज़े आ जाती है, देखो, visualize करो, payroll मतलब employee का खर्चा, उसमें 3-4 चीज़े आ गई, एक वो employee जो पिछले साल से continue है, एक वो employee जो छोड़कर चले गए, एक वो employee जो नए आ गए, और employee cost के साथ bonus भी आ सकता है, तो अब आप इन 4 एरिया पे अलग-अलग point बना दो, कि भईया जो existing है, उनका हमने month-on-month variance कर लिया, employee का number भी हमने निकाल लिया, salary का भी month-on-month variance कर लिया, difference जो एक उसको evaluate कर लिया, जो नए employee आये हैं, उनका हमने joining letter देख लिया, salary computation देख लिया, कि उतने ही दिन का ग जब जो आइन होते हैं, पीएफ वगेरा की responsibility सारे form और यह सब भी उसके बनाने पड़ते हैं, कोई resign करके जा रहा है, तो उसका resignation letter, ठीक है, एक उसका final FNF बनता है, full and final settlement, उसकी working, उसका last जो भी salary था, वो उतना ही गया है, approvals आपने देख लिए, yes or no, तो आपने अपने दि आपकी मदद नहीं कर पर, वो आपने खुद पढ़ना है, सर यह तो हो गया discussion, जो मैंने आपको दिया, अब आपका कितने बच्चों का दिमाग काम कर रहा था मेरे साथ, जो खुद visualize mostly सब का, अब मैं कह रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चों का नहीं भी कर रहा होगा, उनके कौन कौन से, अका, judgment कहां पे है, सिर्फ audit में, मतलब लो तो आपको याद करना पड़ेगा, यह समझना पड़ेगा, अकाउंट भी आपको, अकाउंट में तयार, अगर आप अकाउंट नहीं कर रहे हो ना, तो फिर मेरे साथ साथ सी यह ही मत करो, क्योंकि वो तो ग्यार भी खेल गए बस, revenue and capital expenditure, की बताओ, revenue and capital expenditure में क्या फरक होता है, कभी-कभी तो वो हद कर देता है, बताओ, कोन-कोन से ऐसे खर्चे हैं, जो revenue nature के हैं, बट फिर भी हम capitalize करते हैं, बताओ, तुम लोग, हाँ जी, एक second, एक किक करके, ऐसे नहीं, सर, हम कोई खर्चा, repair and maintenance का कर रहे हैं, बिल्डिंग पे, बट उससे उसकी life और efficiency इंप्रूव हो रही है, तो वो capitalize होगा, इंस्टोलेशन अगर किसी चीज का कर रहे हैं, खरीद कर, तो वो खर्चा capitalize, फ्रेट, इंशॉरेंस at the time of purchase of machinery, वगेरा, capitalize, आगे, बोरोविंग कोस्ट एस 16, capitalize होगी, तो हाँ, qualifying nature, इतना दो वो पढ़ेंगे न, एस 16 का, अब तुम हाँ के सर, एस 16 मैं बताऊंगा, कब तक की capitalize होगी, इसके बाद capitalize नहीं करने देंगे, अरे भाई, और भी कोई बताएगा, हाँ, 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 legal expenses paid at the time of purchase of land or whatever, capitalize होगा, otherwise, यह सब कहां जाते हैं, revenue में, यह question paper में आता है, कौन-कौन सी गलतिया ऐसी हैं, जो खुद से पता चल जाती है, अपने 11 तो पढ़ा होगा शायद, types of error, पढ़ा था, Rectification of error, Self-Revealing Errors, सुनाएग अभी, मैं मारूंगा अगर ना कच-कच करोगे तो, तो मतलब account में भी sampling करके जाते हो गया, कि चलो चार चप्टर छोड़के जाएंगे, पर्चेज की, एंट्री क्या बनेगी, पर्चेज अकाउंट और सेल की तो, बैंक अकाउंट है भी टू, बैंक, आपने पर्चेज के एंट्री कर दी, बैंक अकाउंट, बैंक टू सेल करोगे, मैंने कुछ और बोला गया, अच्छा ठीक है, अब आपके पास आपने एंट्री क्या कर दी, पर्चेज के एंट्री कर दी, बैंक अकाउंट डेबिट टू बैंक हजार उपैसे, अरे सुनो ना, मैं गलत बोल रहा हूं, सुनो, अब कंसेप्ट है भाई, सुनो, पर्चेज के एंट्री आपने कर दी, बैंक अकाउंट डेबिट टू पर्चेज, सेल के एंट्री आपने कर दी, सेल अकाउंट डेबिट टू बैंक, एंट्री गलत है, दोनो ही हजार उपैसे है, कंपंसेट कर रही है, येस, कर रही है ना, तो वो इस तरह की एंट्री देता है यह आपने 11 में कोई सी पढ़ी थी कभी-कभी 4 नमबर का कुश्यन को आपने बताना है ट्राइल बैलेंस जैसे कई बार आपको पता चल जा तो यह आपके 11 के कंश्प्ट भी कभी-कभी अकाउंट के ट्राइ कर लेता है वह लगा रहा है, कुछ बच्चे सोच रहा हूंगे, यह ट्राय करना नहीं कहते है इसे, वह टेस्ट कर रहा है, जो बच्चा CA बन रहा है, 11 वी का स्टूडेंट आ सकते है न, दीदी, you are chartered accountant, क्या आप मेरे को एक सम समझा देंगे, दीदी का यह बच्चा CA बन गई हो, बट आप कहेगा देख भाई मैं रटके गया था, यह security premium तो किसी होर से पूछ, यह आप यह expect करोगे कि वह आपसे आके ना पूछे, ना भीटा पूछेगा हो तो, आपसे client पूछेगा आके, कि भाया इधर आओ, आपसे यह होना, अब वह आपसे यह नहीं पूछेगा, आप audit report क चप्टर छोड़ के गए थे, यह यह key audit matter की language बता तो, सही लिख ही है किया, आप मन मन में सोचेगे, साले यह standard तो छोड़ के गया था, आपके साथ होने वाला है, पढ़के जाएंगे, बिटा client पढ़वा लेगा, हम client के कपड़े उतारते हैं, कई बार auditor के भी उतारते हैं, ध्यान रखना, वो बिल्कुल बालक बनके आएगा, कपिल सर, यह जरा contingent liability बताना कैसे calculate करनी है, इसमें, इंपेर्मेंट की working देखना साले, इंपेर्मेंट, सरी deferred taxation देख लो, जरा हमारे एक बर सही है, क्या, आपने audit करना है, भाई, help तो ले सकता है, वो, financial कोन बनाएगा, अब management का CFO आ गया, आप मालो, article assistant हो, बिटा इधर आओ, इधर आओ, जल्दी, इनको audit करने के लिए दे द इंपेर्मेंट में, इनके पास आगे बेटा, नाम क्या है, निकिता, निकिता बेटा, ओ सोरी, मैम बोलेंगे बतो, निकिता मैम, can you please check our impairment working, यह सही लग रही है, क्या, यह क्या, यह क्या, मेरे को तो standard पढ़ना है, आभी, क्या, मैम आप audit करने आया, इंपेर्मेंट का, यह क्या, मैंने कई final में नहीं देखा यह तो, हम तो छोड़ के गए थे, तो भाईया, आप शाए कुछ भी छोड़ कर जाओ, पेपर में, जिस दिन आप CA बने, इस पूरी स्रिष्ट में एमान लिया जाएगा, कि अब आपको सब कुछ आता है, उस दिन आपकी सबसे ज़्यादा लगेगी, मैं कभी-कभी घर पे बैठता हूं, मेरे पास आसपास के लोग आते हैं, भाईया, यह कोल पूट कर रहे हो, आप आजकल इन्वेस्टमेंट तो करी रहे होंगे, इतना पैसे छाप रहे हो, मैंने का, हाँ जी एक हमारे अधित्यजन सवर है, उन्होंने पूरा अकाउंट समाल रख्या, अब उनसे बात करो, नमबर दू, फिर कोई आ जाएगा सर, एक return of income tax बचाना है, इसकी बाते करते हैं, मैंने का मैं सरजनू ओडिट का, आम उससे इधर-उधर की बाते ना करें, मेरे काम भी टेक्स की टीम अलग है हमारी, आपको सब कुछ आना चाहिए, तो मैं आपको नोट्स दूँगा इस चैप्टर के, अगर आप बिल्कुल पैदल हो दिमाग से, तो हो सकता है ना बिटा, अभी तक तो आपने बता दिया सब कुछ, बढ़ दो दिन बाद हो सकता है, आपका द एक बार इसको देख लो, बस फटा-फट से, क्योंकि अगर कुछ important है तो वो discuss कर लेंगे, पूरा chapter go through कर रहे है, share capital देख लोगे, क्योंकि आपका यह low है, important question mark नहीं करवारा, क्योंकि मैंने पहले करवारा रखे हैं सारे, sir important question भी mark करवादो, कितने बच्चों के दिल में आत करके भी, swat equity chair, reduction of capital, disclosure आप छोड़ते हुए चलना, reserve and provision, पता है क्या होता है, reserve and provision, reserve क्या होता है, एक second, hand raise करके, reserve क्या होता है, हाँ, हमेशा करते हो mandatory है, profit है, तो कर लेंगे, नहीं है तो, provision क्या होता है, charge to profit, mandatory optional है, mandatory है, profit नहीं है, तो भी, कैसे करोगे फिर, चलो, एक, मज़े लेते हैं तुमारे थोड़े से, हाँ, जी, provision, बनाएंगे, पहले कितने बच्चों को पता है, provision क्या होता है, कितने बच्चों को पता है, provision क्या होता है, मतलो हमारी, प्रोविजन, बताओ, certain, certainty है आपके पास, कि एक liability है, वो 100% आएगी, but we are not sure about the amount, that's why we are creating a provision, provision आपको 100% बनाना ही है, आया ना, फिर एक होती है, contingent liability, यह क्या होती है, which may और may not अकर, provision में तो यह है कि आएगा ही, जैसे provision for doubtful debts, कि भाईया मेरी debtor है, चार साल पुराने हो गए, पांस साल पुराने हो गए, सामने वाले बंदे के नियत पैसे देने की provision बना लेते हैं, एक example, provision for tax, provision for slow and non-moving inventories, इन्वेंटरी मेरी obsolete हो गई है, क्या बना लो, अरे हाँ, inventory का एक point हो रा गया है, अब provision से निकल के, जो inventory का valuation करते हैं, तो जो finished goods की inventory है, या कोई भी inventory है, raw material की, जब अपने existence चेक करेंगे न, तो हमें ये भी देखना पड़ेगा, कौन-कौन से inventory क्या है, मेरी obsolete है, जितनी भी हमारी liabilities हैं, जो हमें pay करने ही करनी है, या कोई भी ऐसा पैसा जो आना है, और जो नहीं आ रहा है, भी create a provision for this, क्या आप हर खर्चे का provision बनाते हो, yes, mostly सभी खर्चे का provision बनाते हैं, कैसे, मान लो मैं legal service ले रहा हूं, ठीक है, अब इसका audit भी बता देता हूं, पहले account का discussion कर लेता हैं, फिर audit, दिमाग चलाते हैं, थोड़ा सापका, आप मान लो एक returnership basis पे services लेते हो, हर महीने एक party का भी लाता है, आप pay कर देते हो, रेंट का भी लाता है, आप pay कर देते हो, electricity का भी लाता है, आप pay कर देते हो, बहुत सारे भी लाते हैं, आप pay कर देते हो, 31 March को, जो भी लाएंगे, वो कब आएंगे, April में या में में. हो सकता है ना में तक भी लाए. अब 31 मार्च को मैं Liability कैसे बुक करूँ? अब आपका कोश्चन आता है सर Audit कैसे करें प्रोविजन का. हर प्रोविजन के लिए Client के पास एक Working होगी. कि itu electricity का प्रोविजन जो मैंने बनाए है अपने इस past के base पे बनाया है rent का provision देखो इन agreement के base पे बनाया है consulting जो मैं ले रहा हूँ तो आपको provision में वो base data client के पूरी working को क्या करना है check करना है और देखना है कि वो सारी सही है या नहीं है ठीक है तो यह आपका meaning of provision है reserve हो गया difference यह paper में पूछ सकता है आप से revenue और capital reserve के आपने बात की थी borrowing अब borrowing के अंदर 4-5 point आपको अपने इस आप से सोचने और लगाने इसके opposite क्या हो जाएगा loans and advance debtor debtor का relation कित से होता है किस से होता है sale से तो आपने देखना है कि only bona fide sale हो debtor का completeness आप sale की completeness से verify करोगे debtor से देखोगी कि सारा पैसा आ गया जो नहीं आया उसके लिए क्या लोगे confirmation तो आपने इस तरह से पॉइंट लिए डारेक्ट इसे पांसो पांच का पॉइंट लग जाएगा cash पर हमने cash balance की बात कर ली bank में क्या लग जाएगा confirmation इन्वेंटरी के हम ऐसे पांसो एक में बात कर लेंदा है पूरी गुट सेंट उन consignment basis यह concept पता है आप लोगों को इसमें क्या होता है हम भाया एक हम main company है हमने अलग-अलग share में हमारे agent बना रखे है हम माल उनको फेज़ देते हैं फिर वो आगे बेचते हैं माल तो अगर माल लो मैंने कोई माल भेजा अपने consignor के पास तो उसको मैं अपनी inventory से remove कर दूँ वो मेरी ही inventory में रहेगा जब तक वहां पे नहीं भीकेगा तो consignor के अंदर आपको यह देखना है कि आपकी inventory में consignor वाला माल भी आ रहा है क्या उसको with markup रखू या cost पर रखू तो आपने यह भी ensure करना है कि अगर आपने with markup लगा के भेजा हुआ है तो आप उसको remove करो और cost पर करो अब यहां पर पॉइंट आ गया auditor का since यह inventory किसके पास है अब तो वो क्या करेगा confirmation या तो physical verification Tangible वो ही अपना fixed assets PPN नहीं आ गया इस पर आपका question अजर्शन पर पूछ सकता है Intangible आपके सारे account के question है जैसे कि goodwill, patent, copyright, AS26 लगता है न इस पर तो उसको please पढ़ कर जाईएगा यह debtor का deposit हो गया क्या creditor अब आप इसके लिए एक गंडे लगा के वो notes पढ़ना जो मैं आप लोगों को दूँँगा ये दो question important mark कर लो जो आपको दे रहा हूं मैं अभी नहीं बिटा मेर को एक दिन लगेगा एक दिन इसलिए लगेगा क्योंकि ये जो files है न एक image format में होती है ये मेरे को word file चाहिए न मेरे टीम बना रही है वो important mark कर लो दो question बता रहा हूं जो आप judgment से नहीं लिख पाऊगे ये है आपका purchase का audit करना है इसमें analytical procedure पुछेगा आपने purchase की quantity को verify करना है देखो specific बात करेगा किस पे quantity को verify करना है purchase quantity को उसमें आप क्या analytical procedure लगा सकते हो अब लपए नहीं लगेंगे मैंने आपको class में समझा है रेगुलर course में अगर आप लोगों को याद हो तो purchase की quantity को मैं कैसे verify कर सकता हूं production के साथ discussion करके हां उस्टाइम पेर लिया ना अभी करते हैं डिसकस ब्रेक होगा अभी आदे घंटे में न ठीक है consumption analysis कर सकते आप production कितना हुआ है उसके इस कितना माल लगना था एक यूनिट को बनाने में कितनी चीजे लगती है को शीट वहां से निकाल सकते हो ratios कर सकते हो quantitative reconciliation बना सकते हैं एक यह एक special precaution in verification of purchase invoice basically TOD जब TOD कर रहे हो तो आप क्या देख रहे हो अगर adjustment करना है किसी invoice का वह हो गया है invoices की generally triplicate copies बनती है duplicate copies तो वह देखना है कि अगर duplicate copy against मैंने पैसा पे किया है तो original copy मैंने mark कर दियो paid अगर को special condition है तो उनको मैंने देख लिया हो payment का timing देखना है कि अगर मेरे को credit days मिले है 90 days के तो मैंने वो credit days utilize कि हो अगर मैंने जल्दी किया है तो आपने देखना है कि आपको discount वगरा मिलाया cash discount के नाम से जाना तो या आपने कुछ point आपको specific करके जाने है मैंने इनको important mark करवाया है को ठीक है बाकि आप वहां से देखना है ठीक है जी कि आगे चलते हैं मजा आया कि कुछ पूछना है आपको इस chapter में पेपर में आएगा एक अजर्शन पूछेगा और आपसे सीधा पूछेगा इसको कैसे verify करोगे तो आपने 5 पॉइंट लिखना है simple बेटा वो पूछेगा ये एक heading पर आपसे question मतलब मैं यह बोल रहा हूँ एक student का question है सर पेपर में कैसे लिखना है बाई सुन लो कैसे लिखना है hello ध्यान से सुनो बेटा पेपर में कैसे लिखना है आपका भी दिमाग में question आएगा कितनी category के question है पहली low base प्रोवीजन लिखा हुआ है पेपर में आ गया शेर कैपिटल के premium को का यूटिलाइस करोगे 5 से 6 पॉइंट है simple अपना line में लिख देना 6 पॉइंट अपने को low की तरह नहीं लिखना प्रोवीजन, fact of the case, conclusion ना security premium can be utilized for the following purpose 1 2 3 4 5 6 time save करो चार मिनिट में answer खतम क्या आप shares को discount पे शू कर सकते हो according to section this shares cannot be issued on the discount अगर करोगे तो यह penalty लगेगी और यह सारा काम होगा, काम खतम, तीन तीन लाइन में आपके answer खतम आपका question आ गया following expenses are the nature of revenue expenditure but can also be give us some example here are the following example for the, एक heading मनाई, point number 1 2 3 4 matter sorted, account के question का answer simple pointer में जाएगा, low का question pointer में जाएगा, disclosure requirement, जैसी किताब में है वैसी लिख दी तो पूरे लप्य मारे तो सामने वाले के दिल के उपर है वो चार में से एक दे, डेड़ दे, दो दे, जीरो दे, वो उसकी मर्जी है तो उसमें कोई judgment नहीं है, अब बात आती है audit based question के, जो की एक या दो question आ सकते हैं आपके paper में मैं कह रहा हूँ 99% आपके paper में general question नहीं आना चाहिए, कि how you will verify fixed assets, how you will verify inventory, how you will verify debtor, बहुत ही simple question हो गया यार इसमें तो फिर आप risk assessment की भी बात कर दो, internal control की भी कर दो, substantive में दुनिया भर के अजर्शन है, सब पेक एक लिग दो, हर कोई लिग देगा question आएगा, how you will verify completeness of debtor, how you will verify existence of inventory, how you will verify valuation of inventory, how you will verify right and obligation of capital assets, मतलब main adjustments यही होती है, तो इनी पर ही आएगा question, वो यह नहीं पुछेगा, how you will verify presentation and disclosure, आप लिग दोगे match कर लो financial से, बाई जहां पे एक ही point बन रहा है, वो थोड़ी ना paper में आएगा, paper में ऐसी चीज आएगी, जहां चार point बन सकते हैं, तो आपने क्या करना है, we will verify completeness of PPNE by applying the following audit, one, document, two, वो आपको देखना है किस एरिया प्या है, तीन, चार, पांच, छे, जितने आपको आते हूँ, sir, कितना लिखे 4 नंबर के, एक और question आता है, मैं class में भी लेता हूँ, sir, कितना लिखे 4 नंबर के answer में, आता है बेटा, आता है ना, जितना आता है उतना लिखो, अब तुमको आता ही तही, तुमको पॉइंट ही तीन आते हैं, और तुम पोचो कितना लिखें, sir, मेरे को 8 पॉइंट आते हैं, लिखना 6 पॉइंट, चार में से साढ़े 3 भी आ जाए, मेरा नाम बदल दियो, चार फेस-to-face का स्टूडेंट था, उसके 13 नंबर कटे थे, क्योंकि घड़े के 8 नंबर के कोश्चन गलत थे, मैं आज उसको गाले देता हूं इसके लिए, वो कहता है, तुमको पॉरे नंबर मिलते हैं, प्रोवाइडिड आपने लपे नाम आ रहे हूं, आई से एक्सपेक्ट करता है, एक्सामीनर एक्सपेक्ट करता है, to the point आप से बाते हैं, तो आपने लपे, इसलिए तो मैं कहता हूं, याद करने की जरूरत नहीं है, बहुत जादा, आपको कंसेप्ट की नोलेज होनी चाहिए,